गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती कब मनाया गया है? तो इनका सही आंसर होगा गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती सात मई को मनाया जाता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। हर साल रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती सात मई को मनाया जाता है। चलिए याद रखेंगे, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार और राष्ट्रगान के रचयिता गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की सात मई को जयंती पर उन्हें नमन किया। मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में कहा है कि गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर एक मानवतावादी विचारक, विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। उनका शिक्षा, साहित्य सहित कला के क्षेत्र में योगदान अद्वितीय है। वे भारत ही नहीं, एशिया के ऐसे पहले व्यक्ति हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रदेश में ग्रामीण परिवारों को घरेलू नल कनेक्शन देने में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो इनका सही आंसर होगा जांजगीर चांपा ग्रामीण परिवारों को घरेलू नल जल कनेक्शन उपलब्ध कराने में प्रथम स्थान पर है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्य में ग्रामीण अंचलों में निःशुल्क घरेलू नल कनेक्शन देने का काम तेजी से किया जा रहा है। प्रदेश में जल जीवन मिशन के अंतर्गत घरों में शुद्ध पेयजल आपूर्ति के लिए चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत अब तक बाईस लाख चार हज़ार चार सौ चालीस घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराए जा चुके हैं। इसके साथ ही राज्य के तिरालीस हज़ार नौ सौ बयालीस स्कूलों, इकचालीस हज़ार छः सौ छिहत्तर आंगनबाड़ी केंद्रों और सत्रह हज़ार ग्राम पंचायत भवनों और उप स्वास्थ्य केंद्रों पर टेप नल के माध्यम से शुद्ध पेयजल की आपूर्ति की व्यवस्था की गई है। छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में सबसे अधिक एक लाख नब्बे हज़ार सात ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन देने में अव्वल है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के नेतृत्व और लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री गुरु रुद्र कुमार के मार्गदर्शन में चलाए जा रहे जल जीवन मिशन के अंतर्गत राज्य में प्रति व्यक्ति पचपन लीटर के मान से शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जा रहा है। याद रखेंगे, प्रति व्यक्ति पचपन लीटर के मान से शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में कबीरधाम जिले के एथलेटिक्स छोटी मेहरा ने कौन सा पदक जीत हासिल किया है? तो इनका सही आंसर होगा छोटी मेहरा ने स्वर्ण पदक जीत हासिल किए हैं। याद रखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कबीरधाम जिले के एथलेटिक्स छोटी मेहरा ने स्वर्ण पदक जीत हासिल किए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ध्यान देंगे, कर्नाटक के बेंगलुरु में चल रहे अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करते हुए छत्तीसगढ़ के कवर्धा की छोटी मेहरा ने चौदह मीटर चक्र फेंककर सोलह देशों के खिलाड़ियों को हराकर भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है। याद रखेंगे, छोटी मेहरा कवर्धा की रहने वाली हैं।
अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप कर्नाटक के बेंगलुरु में आयोजित किया जा रहा है, इसे भी याद रखेंगे। बता दें कि इससे पहले कबीरधाम जिले के दिव्यांग एथलेटिक्स छोटी मेहरा ने सुखनंदन निषाद के साथ para Olympic committee of India द्वारा आयोजित 21वीं राष्ट्रीय एथलेटिक्स स्पर्धा पुणे में कमाल कर दिखाया था। दोनों खिलाड़ियों ने मिलकर तीन स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीतकर छत्तीसगढ़ के साथ कबीरधाम जिले को गौरवान्वित किया है। दिव्यांग छोटी मेहरा ने इंडियन ओपन एथलेटिक्स बेंगलुरु में आयोजित खेल प्रतियोगिता में अपना बेहतर प्रदर्शन कर गोल्ड और रजत पदक प्राप्त कर जिला का नाम रोशन किया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। छत्तीसगढ़ सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के कार्यों में बस्तर संभाग में कौन सा जिला अव्वल रहा है? तो इनका सही आंसर होगा कोंडा जिला बस्तर संभाग में अव्वल रहा है। याद रखेंगे, सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के कार्यों में बस्तर संभाग से कोंडागांव जिला इसमें प्रथम है। याद रखेंगे, राज्य शासन की मंशा अनुरूप राज्य भर में छत्तीसगढ़ सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 का कार्य तीव्र गति से किया जा रहा है, जिसके तहत सभी जिलों में घर घर जाकर सर्वेक्षण दलों द्वारा पहुंचकर सर्वे कार्य किया जा रहा है। कोंडागांव जिला राज्य के सभी 33 जिलों में सर्वेक्षण कार्य में द्वितीय स्थान पर तथा बस्तर संभाग में लक्ष्य के विरुद्ध सर्वाधिक गति से सर्वेक्षण करने में अव्वल रहा है। कोंडागांव में सभी सर्वेक्षण का कार्य गुणवत्तापूर्ण रूप से किया जा रहा है। इसके तहत इस जिले में 11 दिनों में छियासठ हजार नौ परिवारों का पंजीयन कार्य पूर्ण किया जा चुका है, जो कि लक्ष्य का तिरपन दशमलव पंद्रह प्रतिशत है। याद रखेंगे, तथा 22 गांवों में सर्वेक्षण का कार्य पूर्ण हो चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। छत्तीसगढ़ को कॉर्नियल दृष्टिहीनता मुक्त बनाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो इनका सही आंसर होगा वर्ष 2025 तक छत्तीसगढ़ को कॉर्नियल दृष्टिहीनता मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। कॉर्नियल दृष्टिहीनता मुक्त बनाने के लिए 2025 तक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। चलिए याद रखेंगे, राज्य में एक वर्ष में कुल एक दशमलव पैंतीस लाख से अधिक मोतियाबिंद ऑपरेशन किए गए हैं। प्रदेश में अब तक सर्वाधिक मोतियाबिंद ऑपरेशन अपेक्षित लक्ष्य के विरुद्ध सर्वाधिक मोतियाबिंद ऑपरेशन करने वाला रायपुर, सरगुजा और बलौदाबाजार के डॉक्टरों को सम्मानित किया गया है। छत्तीसगढ़ को वर्ष 2025 तक कॉर्नियल ओपेसिटी फ्री राज्य बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2025 तक कॉर्नियल ओपेसिटी फ्री राज्य बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने बैठक में बताया है कि राज्य में पिछले वित्तीय वर्ष में कुल एक लाख पैंतीस हजार एक सौ तेरह मोतियाबिंद ऑपरेशन किए गए हैं।
यह संख्या प्रदेश में एक वर्ष में अब तक किए गए मोतियाबिंद ऑपरेशन में सर्वाधिक है। भारत सरकार द्वारा मोतियाबिंद ऑपरेशन का वास्तविक लक्ष्य एक लाख सात हज़ार आठ सौ किया गया है। राज्य स्तर पर एक लाख पच्चीस हज़ार रखा गया है। याद रखेंगे, राज्य स्तर में इनका लक्ष्य निर्धारित है, एक लाख पच्चीस हज़ार निर्धारित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में प्रदेश में यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है, तो इनका सही आंसर होगा हाल ही में प्रदेश में यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2023 से युवा वैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, युवा वैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है। छत्तीसगढ़ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद तथा पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के संयुक्त तत्वावधान में पंडित दीनदयाल उपाध्याय प्रेक्षागृह में दो दिवसीय अठारहवें युवा वैज्ञानिक सम्मेलन का चार मई को समापन हुआ है। याद रखेंगे, अठारहवें युवा वैज्ञानिक सम्मेलन चार मई को समापन हुआ है। इस समारोह में उन्नीस चिन्हित विषयों में युवा वैज्ञानिकों को यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2023 प्रदान किया गया है। याद रखेंगे, उन्नीस चिन्हित विषयों में युवा वैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही इन युवा वैज्ञानिकों को इक्कीस हज़ार रुपये पुरस्कार राशि और मेडल प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, इक्कीस हज़ार रुपये दिया गया है। साइंटिस्ट अवार्ड से सम्मानित युवा वैज्ञानिकों को किसी राष्ट्रीय प्रयोगशाला, राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र एवं विश्वविद्यालय में शोध कार्य के लिए अवसर प्रदान किया गया है। छत्तीसगढ़ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद के महानिदेशक डॉक्टर एस कर्मकार मौजूद रहे। याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद के महानिदेशक डॉक्टर एस कर्मकार मौजूद रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इनका सही आंसर होगा वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर आयुष्मान खुराना को बनाया गया है। आप इमेज में देख सकते हैं, ये है आयुष्मान खुराना। चलिए ध्यान देंगे, Wakefit innovation private limited ने अभिनेता आयुष्मान खुराना को वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अनुबंध किया है। अभिनेता नींद के स्वास्थ्य और आधुनिक संदर्भ में इनके महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने हेतु ब्रांड एम्बेसडर की मदद करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राष्ट्रीय युवा संसद प्रतियोगिता दो हज़ार बाईस तेईस में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो इनका सही आंसर होगा राष्ट्रीय युवा संसद पुरस्कार दो हज़ार बाईस तेईस पश्चिम बंगाल ने जीत हासिल की है। याद रखेंगे, जवाहर नवोदय विद्यालय नांदिया पश्चिम बंगाल ने चौबीसवीं राष्ट्रीय युवा संसद प्रतियोगिता दो हज़ार बाईस तेईस में प्रथम पुरस्कार हासिल किया है। संसदीय कार्य मंत्रालय पिछले छत्तीस वर्षों से जवाहर नवोदय विद्यालयों में युवा संसद प्रतियोगिता का आयोजन कर रहा है। केंद्रीय संसदीय कार्य के राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने चार मई को नई दिल्ली में पुरस्कार वितरित किए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा गोवा में शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों का बैठक आयोजित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। चलिए ध्यान देंगे, शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की दो दिवसीय बैठक 3 मई 2023 को गोवा में किया गया है। भारत जिसने सितंबर 2022 में एससीओ समूह की अध्यक्षता संभाली थी, 2023 में मेजबान भी हैं। याद रखेंगे, सितंबर 2022 में भारत ने इनकी अध्यक्षता संभाली है। एससीओ में रूस, भारत, चीन, पाकिस्तान, चार मध्य एशियाई देश जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान इनके प्रमुख सदस्य हैं। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बने हुए हैं। शंघाई सहयोग संगठन एक यूरेशियन राजनीतिक, आर्थिक, राजनीतिक सुरक्षा और रक्षा का संगठन है। इसका गठन उन्नीस सौ छियानवे में People's Republican of China, Kazakhstan, Kyrgyzstan और रूस और तजाकिस्तान के बीच हुआ था। भारत और पाकिस्तान 2017 में इसमें शामिल हुए हैं। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, भारत और पाकिस्तान 2017 में इसमें शामिल हुआ है। यह भौगोलिक क्षेत्र और जनसंख्या के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन है। इनका मुख्यालय बीजिंग, चीन में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा शब्दकोश बन गया है। तो इनका सही आंसर होगा दुनिया का सबसे बड़ा शब्दकोश असम द्विभाषीय ब्रेल शब्दकोश बना है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, दुनिया का सबसे बड़ा शब्दकोश असम द्विभाषीय ब्रेल शब्दकोश बना है। चलिए ध्यान देंगे, असमिया अंग्रेजी शब्दकोश का 21 खंडों वाला ब्रेल संस्करण दुनिया का सबसे बड़ा शब्दकोश बन गया है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अधिकारियों ने हेमकोश के ब्रेल संस्करण के प्रकाशन जयंत बरुआ को एक प्रमाण पत्र सौंपा है। 123 वर्षीय हेमकोश असमिया भाषा का पहला उत्पत्ति संबंधित शब्दकोश है, जो हेमंत बरुआ द्वारा संकलित संस्कृति वर्तनी पर आधारित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत मिस्र विदेश कार्यालय परामर्श के बारहवें दौर का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा मिस्र के काहिरा में भारत मिस्र विदेश कार्यालय परामर्श के बारहवें दौर का आयोजन किया गया है। याद रखेंगे, मिस्र के काहिरा में कल भारत मिस्र विदेश कार्यालय परामर्श के बारहवें दौर का आयोजन किया गया। दोनों पक्षों के राजनीतिक, व्यापार और वाणिज्य और निवेश को कवर करने वाले द्विपक्षीय संबंधों की पूरी श्रृंखला की व्यापक समीक्षा की है। उन्होंने भारत और मिस्र के बीच संबंधों को मजबूत करने के तरीकों पर भी चर्चा की है।
परामर्श का अंतिम दौर 2015 में नई दिल्ली में हुआ था। चलिए अगला प्रश्न देखिए, विश्व बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा विश्व बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में अजय बागा को नियुक्त किया गया है। याद रखेंगे, आप इमेज में देख सकते हैं यह है अजय बागा। चलिए ध्यान देंगे, भारतीय मूल के अजय बागा को विश्व बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। वह मास्टर कार्ड के पूर्व सीईओ और अध्यक्ष के रूप में पाँच साल का कार्यकाल करेंगे। उन्हें फरवरी 2023 के अंत में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा इस पद के लिए नामित किया गया था और वे विश्व बैंक के प्रमुख डेविड मालपास को प्रतिस्थापित करने के लिए एकमात्र दावेदार थे। वह दो जून से नए काम को शुरू करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कार्यकर्ताओं के लिए भारत दुनिया का सबसे खतरनाक जगहों के मामले में कितने स्थान पर है? तो इनका सही आंसर होगा भारत इसमें दूसरे स्थान पर है। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार्यकर्ताओं के लिए भारत दुनिया के सबसे खतरनाक जगहों में दूसरे स्थान पर है। चलिए ध्यान देंगे, business and human right research report द्वारा जारी एक रिपोर्ट ने भारत और ब्राज़ील को मानवाधिकारों और श्रम कार्यकर्ताओं के लिए दुनिया के सबसे खतरनाक स्थानों में एक बना दिया है। रिपोर्ट के अनुसार 2022 में कार्यकर्ताओं के खिलाफ दर्ज तिरसठ मामलों के साथ ब्राज़ील शीर्ष स्थान पर है। इसके बाद भारत चौवन मामलों के साथ दूसरे स्थान पर, मैक्सिको चौवालीस मामलों के साथ तीसरे स्थान पर है। शामिल अन्य देश जिसमें कंबोडिया, फिलीपींस और होंडुरास शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।